नमस्कार मैं मैं एदुल सेट फर्म एड़राइजन प्रावेट लिमिटेड बहुत सारे पेरेंस और स्टूडेंस का ये कोश्चेंज भी आते हैं दोस्तों के सर हमें एक कॉलेज दीजिए जो में शहर में हो और सम्टाइम्स पेरेंस और स्टूडेंस का ऐसा भी कोई जी रह देख रहें एपार्ट फ्रम दो पॉकेट मनी यू स्पेंड है तो टोटल अगर एक्स्पेंसिव देखेंगे साट लाग उपर जाएगा कोई भी यूनिवर्सिटी आप मोस्को में देखेंगे तो अगर मैं आपको बताओं कि ऐसा यूनिवर्सिटी है जो बिल्कुल अगर मोस्को यूनिवर्सिटी के आंदर आता था बर अब उनको एक इंडिपेंडेट यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला तो अब वो खुद अपना डिग्री देता है बच्चे को और इंडिन स्टूडेंस के लिए यूनिवर्सिटी कोई नया नाम नहीं है और अगर खर्चे की बात करो दोस्तो तो मोस्को की जो भी यूनि में पढ़ते हैं वो अल्मोस्ट सड़ेटे संडे मोस्को में एंजॉय करते हैं सुबह बाइट ट्रेंग तवेर से मोस्को गये दो घंटे में पहुंच गये पूरा दिन सीटी को एक्स्ट्रोर किया एंजॉय किया और डेली से भी आपको सिर्फ साड़ेचे घंटे का मोस्क आपको तक फ्लाइट लेना है कि आगे जाने के लिए आपको कोई और फ्लाइट नहीं चाहिए तो तवे स्टेट मेडिकल उनिवर्सिटी को आप अप तवे स्टेट मेडिकल उनिवर्सिटी स्टब्लिस्ट इन इंडेयर 1936 और इंडियन स्टूडेंस की बात करो उनिवर्सिटी का नाम है तवेर स्टेट मेडिकल उनिवर्सिटी है इन फाक्ट जो भी ट्रेन मॉस्को से निकलता है सेंट पीटर्सबर्ग के लिए उसका पहला स्टॉपेज ही तवेर है तो बहुत इजी है एक बार आप मॉस्को पहुंच गये उसके बाद मोटा मोटा समझ लिजे तीन सो से चार सो मैक्सिमम पान सो रुपय में आप अपने उनिवर्सिटी पहुंच जाओगे ये उनिवर्सिटी में अपना गर्मेंट होस्टेल मिलेगा 2023 से इंडियन मैस भी चालू हो गया है तो खाने पिने का भी दिखकत नहीं है अगर आप पूछे सर वाट इस इस फीज या टोटल पैकेज रूबल और इंडियन रूपीज अलमोस्स सेम मान के चलिये अगर होस्टेल फीज की बात करो इट इस अल्ली 12,000 रूबल पर ये बहुत ही नॉमिनल है बहुत ही अफोड़बल है और हर होस्टेल इस फुली एक्विप्ट विट बेसिक फेसिलि प्रफूर में आपको कॉमन कीचेन और कॉमन बातरूम मिल जाएगा कॉमन कीचेन में आप अपना सेल्फ कुकिंग कर सकते या अगर आप सेल्फ कुकिंग नहीं करना चाते तो इंडियन मेस को आप जॉइन कर सकते हैं जिसका खर्चा एट टू 9,000 है और वहीं पर अगर इसका फीज टक्चर माने तो पुरे 6 साल का फीज, पुरे 6 साल का होस्टेल, पुरे 6 साल का वीजा एक्स्टेंशन, इंस्वरेंस, बायमेट्रिक और अगर मैं सेल्फ कुकिंग को एड़ करूं तो एप्रोक्स एप्रोक्स 22 से 23 लाग में आपको तवेर कंप्लीट हो अब पुचेंगे सर क्या recognition status है तवेर स्टेट मेडिकल उनिवर्सिटी का तो तवेर स्टेट मेडिकल उनिवर्सिटी इस रिकोगनाइज बाई नेशनल मेडिकल कमिशन इंडिया, WHO, ECFMG USA, GMC UK and all other prominent medical councils all over the world means after completion of the course from तवेर स्टेट मेडिकल उनिवर्सिटी you can practice in इंडिया as well as in any other country अब बात करते हैं eligibility क्या है तो तवेर स्टेट मेडिकल उनिवर्सिटी में admission लेने के लिए आपको 10th और 12th में 50% जरूत है Physics, Chemistry, Biology में 50% चाहिए और NIT आपका qualified चाहिए बता दू, 2024 session में अगर आप admission ले रहे हैं तो अगर आपने NIT 2023 या 2022 में भी दे रखे हैं और qualify हो रखे हैं तो वो NIT score भी valid होगा 2024 session के लिए अगर हम बात करेंगे तवे स्टेट मेडिकल उनिवर्सिटी का intake के बारे में तो there is only one intake that is September दोस्तो ये बताना चाहूंगा क्यूंके तवे स्टेट मेडिकल उनिवर्सिटी एक low budget उनिवर्सिटी है Moscow के बहुत पास है तो इसमें बहुत जादा seat रहता नहीं है दोस्तो यहाँ पर जानना ये ज़रूरी है कि तवे स्टेट मेडिकल उनिवर्सिटी जे लो बजेट मेडिकल उनिवर्सिटी इन रुशिया और मोस्को के पास है और 25 लग के अंदर सब कुछ हो जाता है इसलिए स्टूडेंस खास करके इंडियन स्टूडेंस का एक प्रेफर्ड कॉलेज में आता है जादा स्टूडेंस इंडिया से लोग लेते नहीं है अप्रोक्स 250 तो 300 एवरी यर और अभी से ही बहुत सारे इंडियन स्टूडेंस प्रेफर्ड कर रखा है तो अगर आप इंटरेस्टेड है एक मेडिकल कॉलेज चूज करना जिसमें आपको टोटल क्यूशन फीज, हॉस्टेल फीज, खाना, पीना, वीजा, एक्स्टेंशन, इंशोरेज मिला के 25 लाग के अंदर हो, जो रिकोगनाइजड हो, जो एनमसी गाइडलाइन को फूल्फिल कर रहा है क्यूंके तवेर आपको पूरा इंग्लिश मीडिया में पढ़ा रहा है, तवेर आफ्टर कम्पलिशन अफ दो को जब आपको डिग्री देगा तो इंटर्शिप कम्पलिशन सर्टिफिकेट भी देगा और येस रशियन गवर्मेंट इंडियन स्टुदेंस को आफ्टर कम्पलिशन अफ दो कोर्स तो लाइसे भी देगा